शुन्निकाल स्रीमती सोनिया गांदी ज्याक्षमादे आपने मुझे बोलने का मौका दिया इसके लिए मैं आपका धन्यवास करती हूँ आपके माद्यम से मैं सादन का ध्यान सरकार की उस योजना की स्थरा सीचना चाहती हूँ जिसमें रेलवे की छे उत्तादन इकाईयों का कंपनी करन किया जाने बाला है इस योजना के प्रतम्चरण में राइबरेली की मौदन कोच पैक्टरी होगी अध्यास महादे जो कंपनी करन यानि कॉर्परिटाइजेशन का असली माइने नहीं जानके है मैं उन्हें यह बताने की इजाज़त चाहती हूँ कि कंपनी करन दरासल नीजी करन की शुरुआत है या देश की मुल्य संपती कॉर्यों के दाम चंद नीजी हातों के हवाले करने की पहला रक्रिया है इससे हजारों हजारों लोग बेरुज़गार हो जाते हैं असरी चंद तो इस बात की है कि सरकार ने इस प्रयोग के लिए रइबरेली की मौदन कोज फैक्टिरी को चुना है जो की कई कम्याब परियोज जुनाओं में से एक है जिन्हें दाक्तर मनमोहन सिंजी के निक्रित्व में क्यूपिये सरकार ने देश के घरेलो उस्वादन को भावा देने यानि मेकिन इंजिया के लिए शुरू किया था आज इस खरकाने में उसकी बुनियादिक शमता से भी काफी ज्यादा उस्वादन को रहा है भर्तियर रेल्वे का ये सबसे अधूनिक खरकाना है और सबसे सबस्ती कीमतों पर सबसे बहतर रेल्वे कोस्ट बनाने के लिए मशूर है ये सबसे अच्छी हिकायों में से एक मानी जाती है जिसकी स्थापना के समय से ही सरकारों ने इसमें बहुत बहुत पैसा लगाया है अपनी करी महनत से ये उफलब्दी हासिल करने वाले दो खजार से ज्यादा मजदूरों और करमचारियों को मैं इस सादन में बढ़ाई देती हूँ लेकिन दुख के बात यह है कि अब उन सबी का और उनके परिवारों का भविश्य भारे संकत में है और किसी को भी यह समझना मुश्किल है कि क्यूं यह सरकार ऐसी उर्डियोगिस पिकाई का कंपनी कारण करना साथी है अध्याक्समा होदे संसद में आलग से रेल बाजिट पेश करने की इतनी पुरानी परंपरा तो पता नहीं इस सरकार ने क्यूं अचानत खासम सरकार लेकिन अब हम कंपनी कारण की इस तरह के कदमों की संसदीर चानदीर की उम्मीद भी ना रखे ऐसे मामनों में इस सादन के समुहिक विवेग का इस्तमाल करने की अपेक्शा भी न करे सरकार ने इस फैसले को भी एक जहरा राज बना कर रखा हर खानों की मजदूर यूनियूंस तक को विश्वास में नहीं लिया ना तो श्रामिकों को विश्वास में लिया जिनके पसीने से ये उद्योग करे हुए है मैं सरकार को याद दिलाना चाहते हैं कि सारवजैनिक शेत्र के उद्योगों का बुनियादी पर लोग कल्यान है मीजी पुंजी पठीयों का लाप पहुचाना नहीं अब्याक्ष्म होवे पंदित जबहारला नेरू ने हमारे सारवजैनिक शेत्र के उद्योगों को आधूनिक भारता मंदिर पहा का आज ये देखकर दुख अफसोस होता है कि इस तरह के ज्यादातार मंदिर खत्रे में है मुनाफ़े के बहुजूद उनके करमचारियों को समय पर बेतन नहीं दिया जा रहा है और कुछ खास कुछी पत्यों को पायदा पहुचाने के लिए उन्हें संकट में डाल दिया जिया है HL, BSNL और MTNL के साथ क्या हो रहा है ये किसी से किसी से भी छिपा नहीं है अध्याक्ष महादे मैं आप को आपके जरिये सरकार से अनुरोज करती हूँ कि वे राइबरेली की मौजन कोच फैक्टरी और सरवजेनिक शेत्र की सभी सभी समपचियों की पूरी रक्षा करें और उन्हें इस मांजिल तक पहुंचाने वाले श्रामिकों और उनके परिवारों के प्रती सम्मान और आदर का भाव रखें